मुंबई के मशूर मरींडर में बसे हुए वान केडी स्टेडियम और बर्बन स्टेडियम को आपने रिखा ही होगा यह इस शेहर के लैंडमार्ग की रूप में जाने जाते हैं लेकिन हम इन स्टेडियम के बीच में ही एक और नाम शामल हो सकता है जो मुंबई के आउट सकॉ स्टेडियम को निर्मान करने ही तू लैंड पार्सुल को अक्वायर करने के लिए रूची दिखाई है महाराष्ट्र स्टेड रूट डेवलप्मेंट कॉपरेशन ने यहां एक लैंड पार्सुल को लीस पर देने के लिए भी टेंडर्ड किये हैं कि लैंड मुंबई नाप इसका मतलब यह है कि यह जो जगह देकी जारी है आमने विलेज में यह वही लोकेशन है जहां पर सम्रद्धी महामार गिया सम्रद्धी एक्सप्रेश पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेश पर एक इंटरचेंज बनाते हैं जिसके वज़े से यह देश का वन ओफ दी मोस्ट इंटरचेंज बनेगा और इसके वज़े से आमने विलेज के असपास में बहुत बड़े-बड़े इंवेश्मेंट्स अल्डेडी आच चुके हैं चाहे वो वेर आउस्स हो या दूसरे इंडर्श्रिल प्रोजेक्स और ऐसे में ही एक इंटरनाशनल क्रिक्टी स्टेडियम के उपस्तिती इस रीजिन की इंपोर्टेंस को और बड़ा देगी इनफाक्क ग्रो करने मदद करेगी अब आपको यहां में समझा देता हो कि बड़ी स्केल की क्रिक्टी स्टेडियम ना सिफ राज्य की स्पोर्ट स्फरश को बहतर करती है बट ओर ओर विकास को भी बड़ यहां पर कई चीज़े कंड़ की जाती है इस तो यहां पर हुए है और करेक्टर स्टेडियम का बंगा है पूरे रीजिन के फंक्शनिंग के लिए लेकिन मुंबई के में एडिया के अंदर यहां पैसे कोई स्टेडियम बनाना भी जो है पॉसिबल नहीं है इन फाक्ट के अंदाबाद में बना हुआ वोल्ड्स बिकेश्ट क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा या नरेंदर मोडी स्टेडियम जो है क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में बहुत बड़ा पॉंट ऑट अट्रैक्शन था आपने विलेज के अंदर यह जो नया स्टेडियम बनने वाला है यह है तो यह capacity में से जादा भी हो सकता है लेकिन at least यह देश का second largest क्रिकेट स्टेडियम ज़रूर बनेगा इसके लेवा यहाँ पर क्रिकेट प्लेस को काफी फाहिदा भी मिलेगा मुंबई के दूसरे स्टेडियम के विपरी थाने डिस्टिक के अंदर 6 municipal corporations शामिल है जो देश क नस्दीख होने के वज़े से लेकिन exactly मुंबई के अंदर नो होने के वज़े से यहाँ पर connectivity पूरी MMR region से जादा बहतर होगी और local communities को इसके फाइदा मिलेगा sporting careers के साब से वैसे जो MCA है यह पहले से ही नवी मुंबई और थाने में दो नए cricket stadiums बनाने के लिए प्लान कर रह जैसे जगों पर practice करते हो लेकिन यह जो है समय और शक्ति की बरबादी इन stadiums के बनने के बाद में नहीं होगी MSRDC के कदिकारी ने confirm कि है कि MCA land acquire करने के लिए रुची व्यक्त कर चुकी है land location के tendering जो है वो कुछ समय बाद exactly होगी main land को खरीदने के लिए लेकिन जो पूरा एक काफी ज़दा कठोर financial और बाकी feasibility के expertise है वो पूरा करना इसके पहले करने के अवशकता है finally जो CM के दुआरे एक chaired board होगी वहाँ पर इस चीज को final approval मिलेगा MSRDC ने cricket activities के लिए अपने land को 99 वर्ष के lease पर देने के plan को भी सामने रखा है वैसे MSRDC ने जब समरुदी महामार के लिए plan किया था तब बहुत ज़दा extra land acquire कर लिया था रोड expansion के लिए towns बनाने के लिए आमने के असपस भी जगय है तो यहाँ पर MSRDC भी land provider बन सकता है और इसके अलावा land pudding activities भी हो सकती है इगतपूरी नासिक जीले में जो शुरू की गई है यानि कि कई सरे चोटे land parcels को मिला के MSRDC बड़े लायर्स को बनाएगी अपने अंदर और ऐसा भी हो सकता है कि MSRDC कूर डेवलबर की रूप में 10 से 12 हेक्टेर के अलग टेंडर को बाहर रखे यानि यह स्टेडियम MSC के साथ में डेवलप करेगी